तो PV Sindhu ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में Bronze medal जीतकर इतिहास रच दिया है। यह पहली महिला भारत की बन चुकी है जिन्होंने लगातार दो ओलंपिक में मेडल जीतकर भारत का नाम रोशन कर दिया है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन PV Sindhu से बन सकते हैं इस वीडियो में हम उन्हें कवर करेंगे। तो दोस्तों मैं pardeep sharma आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि PV Sindhu का जन्म कब हुआ। तो आपको याद रखना है कि इनका जन्म 5 जुलाई 1995 को हुआ था। कब हुआ था? तो 5 जुलाई 1995 को PV Sindhu का जन्म हुआ था। तो आपसे कई बार एग्जाम्स में इनका पूरा नाम भी पूछा जा सकता है कि PV Sindhu का पूरा नाम क्या है। तो पुसरला, पुसरला वेंकट सिंधु इनका पूरा नाम है। ये बात भी आपको याद रखनी है। क्या है? पुसरला वेंकट सिंधु इनका पूरा नाम है। अब आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि PV Sindhu का जन्म कहाँ पर हुआ है। तो आपको याद रखना है इनका जन्म हैदराबाद, हैदराबाद में हुआ है। और कब हुआ है? तो आपको याद रखना है 5 जुलाई 1995 को इनका जन्म हुआ था। PV Sindhu किस खेल से है? कई बार एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। तो आपको याद रखना है बैडमिंटन खेल से यह संबंधित है। और इन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2020 में Bronze medal जीतकर भारत का नाम रोशन कर दिया है। नेक्स्ट आपसे पूछा जा सकता है कि इनके पिता का क्या नाम है। तो पीवी रमन इनके पिता का नाम है। और इनकी माता का क्या नाम है? तो पी विजया इनकी माता का नाम है। ये बात भी आपको याद रखनी है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि PV Sindhu के कोच का क्या नाम है। तो आपको याद रखना है कि PV Sindhu के कोच का क्या नाम है? पार्क ताई सेंग। पार्क ताई सेंग इनके कोच का नाम है। और जो भारत के बैडमिंटन के कोच हैं उनका नाम है पुलेला गोपीचंद। उनका नाम है पुलेला गोपीचंद। इस समय जो भारतीय बैडमिंटन के कोच हैं उसका नाम है पुलेला गोपीचंद। और PV Sindhu के कोच हैं पार्क ताई सेंग। ये बात आपको याद रखनी है। इन्होंने अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन है? तो PV Sindhu विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी हैं। तो PV Sindhu विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली पहली खिलाड़ी हैं। तो यह अवार्ड इन्होंने, यह खिताब इन्होंने 2019 में जीता था और इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। तो गोल्ड मेडल इन्होंने 2019 में विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में जीता था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, PV Sindhu पर आधारित बुक का क्या नाम है? तो PV Sindhu पर जो बुक है उससे पूछा, उसका नाम पूछा गया है। तो आपको याद रखना है shutting to the top, shutting to the top, shutting to the top, the story of, the story of PV Sindhu, story of PV Sindhu. तो आपको याद रखना है कि PV Sindhu पर आधारित बुक का क्या नाम है? Shutting to the top, the story of PV Sindhu. अब यह बुक किसने लिखी है? तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। इसका नाम, इनका नाम है वी कृष्ण स्वामी, वी कृष्ण स्वामी इनका नाम है, जिन्होंने shooting to the top the story of PV Sindhu book लिखी है। तो PV sindhu ने पहला ओलंपिक मेडल कब जीता था? तो आपको याद रखना है 2016 में जो ओलंपिक हुआ था इसमें PV sindhu ने पहला अपना ओलंपिक मेडल जीता था। इसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। कौन सा मेडल जीता था? तो सिल्वर मेडल इन्होंने जीता था। अब आपसे कई बार एग्जाम्स में पूछा जा सकता है कि 2016 जो ओलंपिक हुए थे कहाँ पर हुए थे, तो आपको याद रखना है रियो डी जनेरियो ब्राजील में यह ओलंपिक हुए थे। रियो डी जनेरियो में, रियो डी जनेरियो में यह जो ओलंपिक हुए थे इस 2016 के, इसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। और किसे हराकर जीता था? तो आपको याद रखना है कैरोलिना, कैरोलिना मैरीन को, कैरोलिना मैरीन को हराकर इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। अब बात करते हैं टोक्यो ओलंपिक 2020 की। तो PV sindhu ने कौन सा मेडल जीता है? तो इसमें इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। PV sindhu ने 2020 टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता है और इसी के साथ यह लगातार दो ओलंपिक में मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला भी बन चुकी हैं। अब टोक्यो ओलंपिक 2020 ने PV sindhu ने ब्रॉन्ज मेडल किसे हराकर जीता है? तो आपको याद रखना है ही बिंग जियाओ, ही बिंग जियाओ को हराकर इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। किन्होंने? PV sindhu ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में ब्रॉन्ज मेडल किसे हराकर जीता है? तो ही बिंग जियाओ को हराकर इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो आपको डेट भी याद रखनी है, तो 1 अगस्त को, कब? 1 अगस्त 2020 को इन्होंने यह अवार्ड जीता है, ब्रॉन्ज मेडल, यानी कि ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीत लिया है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि PV sindhu से रिलेटेड ब्रांड एम्बेसडर के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं कि PV sindhu को किस किस चीज़ का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इन्हें आईओसी यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। इनके साथ साथ मिशेल ली को भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो आईओसी की एक कैंपेन है बिलीव इन स्पोर्ट, तो इसका इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो आपसे क्वेश्चन जो पूछा जाएगा कि आईओसी के द्वारा बिलीव इन स्पोर्ट कैंपेन का ब्रांड एम्बेसडर किन्हें बनाया गया है, तो PV sindhu के साथ साथ मिशेल ली को इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट है हमारा आंध्र प्रदेश स्टेट का। तो आंध्र प्र-, आंध्र प्रदेश स्टेट का जो एंटी करप्शन, जो एंटी करप्शन स्कीम है, इसका ब्रांड एम्बेसडर किन्हें बनाया गया है, तो आपको याद रखना है कि एंटी क्रश, एंटी करप्शन का भी ब्रांड एम्बेसडर PV sindhu को ही बनाया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि Andhra Pradesh government has recently launched anti corruption toll free helpline number and badminton world championship PV Sindhu has been appointed as the brand ambassador for this helpline number. और इसके साथ साथ विगाज स्टील का भी इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। किसका? विगाज स्टील का इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट है हमारे ऑनर। तो इसके साथ साथ आपको याद रखना है कि PV sindhu को किस सम्मान से सम्मानित किया गया है, कौन कौन सा सम्मान इन्हें दिया गया है। तो बात करते हैं 2013 की। तो 2013 में इन्हें अर्जुन अवार्ड दिया गया था। कौन सा? अर्जुन अवार्ड 2013 में इन्हें दिया गया था। इसके बाद 2015 में इन्हें राजीव गांधी, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया था। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड इन्हें दिया गया था 2015 में। इसके बाद दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार यहाँ पर सोलह कर लेना, 2016 में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया था। और इसके बाद इन्हें 2015 में आपको याद रखना है देश का चौथा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड इन्हें पद्मश्री दिया गया था। कौन सा? पद्मश्री अवार्ड इन्हें दिया गया था। देश का चौथा जो नागरिक अवार्ड है इन्हें प्रदान किया गया था 2015 में। और 2020 में इन्हें दो, ए, देश का तीसरा, देश का तीसरा नागरिक अवार्ड दिया गया था पद्म भूषण। तो 2020 में इन्हें कौन सा अवार्ड दिया गया था? पद्म भूषण, पद्म भूषण अवार्ड इन्हें 2020 में दिया गया था। तो 2013 में इन्हें अर्जुन अवार्ड दिया गया था, 2016 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया था, 2015 में इन्हें पद्म श्री अवार्ड दिया गया था और अभी हाल ही में 2020 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। अब बात करते हैं अचीवमेंट की, इनकी उपलब्धियों की। तो जैसा कि आप जानते ही हैं 2016 में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था ओलंपिक में, सिल्वर मेडल जीता था ओलंपिक में। और इसके बाद इन्होंने 2020 में Bronze medal जीत लिया है, Bronze medal जीत लिया है। ये जो टोक्यो ओलंपिक 2020 है 2021 में आयोजित किए जा रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि जो टोक्यो ओलंपिक 2020 है इस समय जापान में खेले जा रहे हैं। तो टोक्यो ओलंपिक 2020 में इन्होंने Bronze medal जीत लिया है। अब इसके बाद बात करते हैं बैडमिंटन, वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप की। तो इसमें इन्होंने 2019 में गोल्ड मेडल जीता था। तो आपको ये बात याद रखना है। और यह पहली भारतीय महिला बन गई है वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप को जीतने वाली। तो PV sindhu ने 2019 में गोल्ड मेडल जीता था। अब इसके बाद आपको याद रखना है एशियन चैंपियनशिप में, एशियन चैंपियनशिप 2014 में इन्होंने Bronze medal जीता था। एशियन चैंपियनशिप जो कि 2014 हुई थी उसमें इन्होंने Bronze medal जीता था। कौन सा? Bronze medal इन्होंने जीता था। अब बात करते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स की। तो कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने 2014 और 2018 में, 2014 और 2018 में, तो 2014 में इन्होंने Bronze medal जीता था। कौन सा मेडल जीता था? तो Bronze medal जीता था। और 2018 की बात करते हैं तो कॉमनवेल्थ गेम में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था, जो कि 2018 के जो कॉमनवेल्थ गेम हुए थे, ये आप सभी जानते हैं कि कहाँ पर हुए थे, तो ऑस्ट्रेलिया में हुए थे। कहाँ पर हुए थे? ऑस्ट्रेलिया में हुए थे। और ये कहाँ पर हुए थे 2014 के, तो ये स्कॉटलैंड ग्लासगो में हुए थे। स्कॉटलैंड ग्लासगो में यह आयोजित हुए थे, जो जहाँ पर इन्होंने 2014 में Bronze medal जीता था कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें तो। और वहीं 2018 की बात करें कॉमनवेल्थ गेम्स में तो इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है, जो कि ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुए थे। अब इसके बाद बात करते हैं कि जो 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे, 2018 के जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे, इसमें यह फ्लैग बियरर थी, flag bearer, flag, flag bearer भी थी। तो ये बात भी आपको याद रखनी है कि 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स में PV Sindhu फ्लैग बियरर थी। ठीक है, अब इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने आपको इस वीडियो में करवा दिए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलना। Thank you. आज के लिए बस इतना ही।